कहा जाता है ना कि अगर सुख में कोई साथ दे और दुख में ना दे तो वो साथ ही नहीं होता है लेकिन जो दुख में साथ दे वो सबसे सच्चा साथ ही होता है इस बात को फिर से पवन सिंग जी ने प्रमारित कर दिया मैं ऐसा क्यों कह रही हूँ वीडियो को अन तक जरूर देखेगा आप खुदी समझ पाएंगे और कमेंट करना ना भूले कि आपको यी वीडियो कैसा लगा कुछ दिन पहले राकेश मिश्रा जी के पिता जी का देहान थो गया हमें भी काफी दुख हुआ और हम परात्मा करेंगे की वो जहां भी हैं उनकी आत्मा को सांती मिले 20 तारिक को था राकेश मिश्राजी के पापा जी का किरिया करम जो हमारे बिहार का कलसर है जहां 12 दिन पे जो कारे करम होता है उसे किरिया करम कहा जाता है उसमें उन्होंने पवन सिंग जी को राकेश मिश्राजी ने इन्वाइट किया था पवन सिंग जी वहाँ पहुंचे अंकुस राजा भी पहुंचे देखा जाए तो इंडेस्टी में बहुत बाते चल रही थी कि कहीं ना कहीं दुस्मनी हो चुकी है पवन सिंग और आखेश मिश्राज जी के बीच में लेकिन पावर इस्टार तो पावर इस्टार है, उनोंने फिर से अपना दरिया दिली दिखाया और पहुंच गए उनके ग़र बहुत दिनों बात पवन सिंग को किसी के घर हमने जाते हुए देखाथ वैसे भी पावन सिंग हमेशा से अपने काम में काफे ब्यास देते हैं लेकिन कहा जाता है ना दुख में साथ ही वही खड़े हुए और भी कोई स्टार पहुंचे थे यह पूरी तरह से ख़बर नहीं आये लेकिन आपको बता दे कि पावन सिंग और अंकुष राजा वहां प